आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रिसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउटस का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें संभावना बनेगी तीन सिक्कों को एकसर उचालने पर वो लिख लेते हैं पहली संभावना मालेते हैं कि तीनों सिक्कों में हेड आता है ठीक है अब दूसरी संभावना बनेगी पहले दो सिक्कों में हेड तीसरे सिक्कों में टेल पिसी प्रकार से पहले में हेड दूसरे में टेल, तीसरे में head और चोती संभावना, पहले में tail, दूसरे में head और तीसरे में head, फीक है, अब देखो, यहाँ पर अगली संभावना बनेगी, कि जब दो सिक्कों में tail आता है, और एक में head आता है, मतलब पहले में head, तीसरे में tail, और अगली संभावना, पहले में tail, दूसर करते हैं तो कुल संभावना हुई यहां पर आठ ठीक है अब हमें प्रस्ट में कहा गया है कि हमें प्राइक्ता निकाल लिए उन्द घटना की जिसमें ठीक एक बार यहां पर चीत आता है तो एक ही बार चीत आने की जो प्राइक्ता होगी यहां पर वो क्या होगी चित का तो यहाँ पर एक संभावना यह है, एक यह है और एक यह है यहाँ पर, तो तीर हमें संभावना ऐसी मिल रही है, जिसमें एक ही बार हेड आता है, उटको लिख लेते हैं, एक तो है यहाँ पर ह, टी, टी, और दूसरी टी, ह, टी, और अंतिम यहाँ पर जो संभावना है, टी TH तो इसमें यहाँ पर एक बार चित आता है तो यहाँ पर एक बार चित आने की संभावना को हम E1 माल लेते हैं वो ही यहाँ पर तो प्राइक्ता तो प्राइक्ता P बराबर क्या होगी यहाँ पर E1 बटा E1 बटा N E ठीक है तो E1 यानि कि 3 बटा 3 बटा और N E मतलब 8 यानि कि 3 बटा 8 पराइक्ता होगी ठीक एक बार कित आने की तो हमारे विकल्प में 3 बटा 8 हमें पहले विकल्प में दिया हुआ है तो पहला विकल्प इसका सही उत्तर होगा धन्यवाद